दर्शकों, आज हम बात करेंगे कि अगर आपकी जन्मपत्री में राहु और शनि दोनों साथ-साथ युति बनाकर बैठे हैं तो ये आपके जीवन पर कहाँ-कहाँ पर बहुत ज़्यादा प्रभाव डालते हैं। दर्शकों, ये पूरा का पूरा क्षेत्र ही व्यक्तित्व का होता है, क्योंकि राहु और शनि मिलकर जब युति बनाते हैं ना, तो हमारी कुंडली का अधिकतर हिस्सा कंट्रोल कर लेते हैं, यानी कि कवर कर लेते हैं। तो वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट रहेगी आपके लिए, इसलिए विस्तार से वर्णन करने की कोशिश करूंगा और पूरी देखिएगा। तो आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं। मैं astrologer Shailesh Jain आपका अपने चैनल पर स्वागत करता हूं। दर्शकों, जब राहु और शनि की युति होती है तो अक्सर कई बार इस युति से संबंधित कई तरह की मन में स्थितियां उत्पन्न हो जाती हैं, यानी दुविधाएं बन जाती हैं कि क्या ये युति हमारे लिए बहुत अशुभ फल देने वाली है। दर्शकों, शुभ और अशुभ को समझने से पहले यह समझिए कि सही तरह से ये युति आपकी बुद्धि पर क्या प्रभाव देती है। आपने अक्सर कई बार कुछ लोगों के लिए सुना होगा कि बहुत ही विलक्षण बुद्धि होती है, बहुत ही अलग तरह से सोचने का अंदाज होता है। सही बताऊं तो राहु और शनि की युति वही अंदाज आपको देती है, परंतु इस वीडियो के जरिए ये देखते हैं कि क्या ये अंदाज लोगों को समझ में आता है। इसलिए दर्शकों, ये विलक्षण बुद्धि, ये सोचने का अंदाज बचपन से ही शुरू होता है। आप देखिए ना, बचपन से ही आप कहीं ना कहीं घर से दूर जाकर पढ़ना चाहते हैं, और अगर घर से दूर नहीं जा पाते हैं तो लाइब्रेरी में। जबकि सामान्य तौर पर यह प्रश्न उठता है कि क्या कोई व्यक्ति अपने घर से ज़्यादा लाइब्रेरी में कंफर्टेबल होगा? आप वो व्यक्ति हैं, क्यों ना हो, आखिर राहु और शनि की युति है। मैंने कहा ना, थोड़ा से डिफरेंट तरीके से काम को करने का अंदाज है आपका, थोड़ा सा डिफरेंट सोचते हैं और ये डिफरेंट ही पूरी ज़िंदगी चलेगा। तो एक एक करके पॉइंट उठाऊंगा, इसलिए देखते रहिए। तो जैसा कि मैं कह रहा था कि थोड़ा अलग अंदाज है, इसलिए एम्बिशियस होना आमतौर पर कई लोगों की इच्छा रहती है, यानी बहुत अच्छे महत्वाकांक्षी होते हैं, पर आप बहुत ज़्यादा ही एम्बिशियस होते हैं और बहुत ज़्यादा इम्प्रेसिव भी होते हैं। कहने का मतलब आपका इम्प्रेशन लोगों पर पड़ता है, लेकिन इसका मतलब ये मत सोचिएगा कि कोई हीरो हीरोइन वाली इमेज है, ऐसा नहीं है। आपकी बुद्धि के ही लोग कायल होते हैं, आपके कार्य करने की क्षमता के ही लोग कायल होते हैं। देखिए दर्शकों, यहाँ तक सुनने के बाद ये मत सोचिएगा कि आचार्य जी हमारे तो कोई कायल नहीं है, हमें तो बल्कि लोग उल्टा ही बोलते रहते हैं।
अभी उस पर भी चर्चा करूंगा कि आखिर ये राहु शनि की युति कुछ ऐसा विचित्र करती कैसे है। पहले ये तो समझ लीजिए कि आपकी स्वयं की क्वालिटीज़ क्या हैं, आपकी कौन सी ऐसी चीज़ है जो बड़ी इम्प्रेसिव है। यही वो काबिलियत है जिसके कारण आप बहुत बेहतर तरीके से लोगों के सामने अपनी इमेज बनाते हैं। आपकी बुद्धि। आपने अक्सर देखा होगा कई लोग बातें बहुत बड़ी-बड़ी करते हैं, लेकिन जब बात अचीवमेंट की आती है तो हाथ में कुछ नहीं होता। लेकिन राहु शनि की युति आपसे बातें कम करवाती है, लेकिन रिजल्ट ज़्यादा दिलवाती है। क्यों? क्योंकि आप बड़े-बड़े प्रॉमिसेस नहीं करते। आप सिर्फ किस में बिलीव करते हैं कि मेहनत करो पागलों की तरह। जानबूझ के शब्द इस्तेमाल कर रहा हूं, जिसे पॉजिटिव अंदाज में देखें तो हाईली कंसंट्रेटेड मैनर के अंदर मेहनत करते हो, पूरे एम्बिशन पर ताकत लगा देते हो अपनी, और डेफिनेटली उसको अचीव भी करते हो। इसीलिए कई लोग एजुकेशन फील्ड के जरिए बहुत बहुत अच्छा लेवल अचीव करते हैं इस युति के कारण। चाहे अब आपकी गवर्नमेंट जॉब बन जाए या फिर प्राइवेट सेक्टर में बहुत अच्छे से स्पीड से आप अपनी ग्रोथ करें करियर के अंदर। साथ ही अगर आप व्यापार करना चाहते हैं वहाँ पर भी यह युति बहुत सहयोग देती है, क्योंकि देखिए ना दर्शकों, कंपटीशन का ज़माना है, किस तरह से आप अपने प्रोडक्ट को, अपनी सर्विसेज को अपने क्लाइंट्स और कस्टमर्स के सामने लेके आते हैं, ये बहुत महत्वपूर्ण होता है। और राहु शनि की युति वाला एक बड़े ही डिफरेंट अंदाज में, ये डिफरेंट वर्ड तो आपके साथ चलता ही रहता है, तो मैं ये कह रहा था बड़े डिफरेंट अंदाज में चीज़ों को पेश करना जानते हैं, सर्विसेज भी बड़े बेहतर तरीके से जानते हैं, जिसे हम कहते हैं क्रिएटिव माइंड्स। तो क्रिएटिव माइंड तो होता है आपका, क्यों? क्योंकि दिमाग हर पल हर पल एक ही दिशा में दौड़ता है, और वो है कार्य क्षेत्र, करियर, स्टूडेंट लाइफ में पढ़ाई। इसलिए एजुकेशन फील्ड के अंदर कई बार आप लोग टेक्निकल फील्ड चुनते हैं और व्यापार में भी स्पेसिफिकली टेक्निकल फील्ड चुनते हैं। इवन प्रोफेशन में भी कुछ ऐसी फील्ड चुनते हैं जहां पर आप लोगों के लिए ट्रबल शूटर बने। ट्रबल शूटर समझते हैं, सामने वाले की परेशानी का हल देना आपको आता है। अब इतनी सारी बातों के साथ दर्शकों ये समझ में आता है कि राहु शनि की युति जीवन के शुरुआती दौर में स्वयं की मेहनत खूब करवाती है, एक दिशा में दौड़ाती है, माइंड को कंसंट्रेट करती है और फिर जल्दी ही कुछ चीज़ें अचीव करवा देती है यंग एज में। अब आप ही सोचिए, जब यंग एज में आप एक बहुत अच्छी डेजिग्नेशन और पोजीशन की गवर्नमेंट जॉब ले लें, किसी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम को क्वालिफाई करके बहुत अच्छे प्राइवेट सेक्टर में चले जाएं, बहुत जल्दी अपना कोई स्टार्टअप लगा लें, बहुत जल्दी अपने बिजनेस को इस्टेब्लिश करके ग्रो करना शुरू कर दें, तो क्या आपके चाहने वाले आपको उतना ही चाहेंगे? क्या लोग आपसे जेलस नहीं होंगे?
अवश्य होंगे। और यहीं से शुरू होता है राहु शनि पार्ट टू। कहने का मतलब, अभी तक जब अपनी ज़िंदगी को बना रहे थे तो कोई आपके लाइफ में इंटरफेयर नहीं कर रहा था, क्योंकि लोगों को ना आपकी वो जो विलक्षण बुद्धि है उसको वो समझ नहीं पा रहे थे। उन्हें लगता था शायद कुछ कर नहीं पाओगे, उन्हें लगता था हमेशा बुझा बुझा रहता है या रहती है, हमेशा अपनी किताबों में या अपने काम धंधे में ही डूबा रहता है या रहती है, ये तो सामाजिक स्थितियों को समझता नहीं है, समझती नहीं है, इसे नहीं पता दुनिया में क्या चल रहा है, इसे नहीं पता दुनिया कितनी तेज चल रही है, ऐसा मानते थे आपके करीबी अपने। परंतु जब आपने अचीवमेंट करी तो उनके तो ज़मीन खिसकनी थी ना पैरों के नीचे से, और फिर शुरुआत होती है जेलस करने का दौर। लेकिन ये जेलस, ये जलन साधारण नहीं है। अब यहीं से राहु शनि युति ये दिखाते हैं कि आपसे जलने वाले व्यक्ति कितने निम्न स्तर पर आ जाएंगे, वो क्या क्या नहीं करेंगे आपके साथ। अर्थात तरक्की होते के साथ ही, स्टैब्लिश होते के साथ ही, सेटल होते के साथ ही गड़बड़ होने की संभावना शुरू हो जाती है। आपके वो जो बहुत करीबी रिश्तेदार, सामाजिक दोस्त, सही कह रहा हूँ दोस्त, ये कुछ ऐसे व्यक्ति जिनका परिवार में बहुत ज़्यादा आना जाना है, जिनके विषय में आप सोच भी नहीं सकते कि वो आपके खिलाफ कुछ ऐसा गलत कर जाएंगे, ऐसा कुछ गलत कदम उठा देंगे, आप पर कुछ ऐसा गलत कर देंगे, जैसे कि आपके खिलाफ नेगेटिव कंप्लेंट्स, सही कह रहा हूँ, बिना वजह की कंप्लेंट शुरू कर देंगे। कुछ तो कोशिश करेंगे आपके खिलाफ लीगल केसेस हो जाएं, कुछ तो कोशिश करेंगे आपके खिलाफ ऐसी बदनामी फैले जिसके कारण आप कहीं पर मुंह दिखाने लायक ना रहें। सही कह रहा हूं दर्शकों, ऐसे ही कठोर जलन वाली स्थिति के साथ लोग आगे बढ़ेंगे। और तो और कुछ लोग तो आपके ऊपर प्रेम का जाल फेंकेंगे। इसके अलावा और कोई शब्द नहीं है मेरे पास, क्योंकि मैं यही बताना चाहता हूं कि प्रेम जाल में फंसाकर, धोखा देकर आपकी मानसिक स्थिति को बिगाड़ना चाहते हैं। वो जो तीव्र बुद्धि थी, कुशाग्र बुद्धि थी, विलक्षण बुद्धि थी, उसको बर्बाद कर देना चाहते हैं, क्योंकि आपकी राहु शनि की युति एग्जैक्टली आपको जो अचीवमेंट दे रही है वो लोगों से बर्दाश्त नहीं हो रही। और यहाँ पर राहु शनि की युति फिर आपसे क्या करवाना चाहती है, क्या कहना चाहती है, कैसे बचें इन लोगों से, क्या करें, बताता हूँ दर्शकों। पहले एक बात देखिए, अगर आप ये जानना चाहते हैं कि राहु ग्रह की युति किसी और ग्रह के साथ है या शनि ग्रह की युति किसी और ग्रह के साथ है, तो क्या जीवन में अलग प्रभाव पड़ेगा? क्योंकि आपकी कुंडली में हो सकता है कुछ अन्य ग्रह अलग तरह से युति बनाकर बैठे हों।
आ जाइए हमारे चैनल पर या फिर इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए। युति से संबंधित हमने अलग-अलग प्लेलिस्ट बना रखी है जहां पर ग्रहों की युति के फल बताए जा रहे हैं, जैसे कि मैं इस वीडियो में भी बता रहा हूं। आप अपनी जन्म कुंडली के अनुसार उन युति के फल देख सकते हैं जो ग्रह अनुसार आपको जानकारी मिलेगी। और पसंद आए ना दर्शकों तो लाइक ज़रूर करना है, चैनल को सब्सक्राइब भी करना है। तो मैं ये बता रहा था दर्शकों कि जो आपके खिलाफ बदनामी का जाल बुन रहे हैं, जलन के कारण, नफरत के कारण, खुद तो कुछ कर नहीं पाए और आपके अचीवमेंट्स उनसे हजम नहीं हो रही क्योंकि आपने तो यंग एज में ही अचीव कर लिया। ऐसी स्थिति में वो पूरी कोशिश करते हैं कि आप डिप्रेस हो जाएं। और मैंने राहु शनि युति वालों को कई बार देखा है कि कुछ ऐसी परिस्थितियों में थोड़ा बहुत डिप्रेशन आने भी लगता है। परंतु दर्शकों, इससे बचने के लिए आप एक कार्य कर सकते हैं। जैसे ही चीज़ें अचीव हों, अपनी दूसरी दुनिया बना लो। क्या मतलब इस बात का? इसका मतलब ये है कि जिन्हें आप आज तक अपना करीबी मानते थे, बहुत बहुत करीबी मानते थे, उन्हें छोड़ना पड़ेगा। इतना ज़बरदस्त तरह से छोड़ना पड़ेगा कि कांटेक्ट ज़ीरो हो जाए। क्योंकि देखो दर्शकों, अगर आप उनको अपने कांटेक्ट में रखते हो तो वो आते जाते रहेंगे, उसके ज़रिए वो कुछ ना कुछ करते रहेंगे जो आपकी ज़िंदगी की दिक्कतें बढ़ती चली जाएं। जैसे उदाहरण के तौर पर एक बात बताता हूँ, आपको बहुत अच्छा जीवन साथी मिला, ये लोग आपके जीवन साथी के कान भरना शुरू कर देंगे आपके खिलाफ, क्योंकि ऐसा तो है नहीं ना कि आपके अंदर कोई कमी नहीं है। राहु शनि की युति कभी-कभी अपने अंदर कुछ क्रोध भी ले आ देती है। कहने का मतलब गुस्सा ऐसा जहां पर आप मुंह पे कुछ बोल दें। अब जीवन साथी को आपने जो बोला, हो सकता है प्रेम संबंधों के कारण दोनों एक दूसरे के साथ अच्छा सामंजस्य बना लें, लेकिन ऐसे में कोई तीसरा व्यक्ति आकर उसके कान भरना शुरू कर दे तो क्या संबंध टिकेगा? यही मैं कहना चाह रहा हूं। आपके खिलाफ, आपके कुछ गलत सिचुएशंस के खिलाफ आपके जीवन साथी के कान भरना शुरू कर देते हैं, क्योंकि वो एक ही बात चाहते हैं कि आप बर्बाद हो जाएं। ये कठोरता राहु शनि की युति हमारे अपनों से खुद को दिलवाती है। जानबूझ के दर्शकों ऐसी बातें कह रहा हूँ, किसी के साथ ऐसे हुआ हो, हो रहा हो तो कमेंट बॉक्स में बताना, जिससे लोगों को पता लगे कि असली में राहु शनि की युति सही में करना क्या चाहती है। दर्शकों, सही मायने में बताऊं दर्शकों तो ये जो लोग आपसे जलन करते हैं ना, वो चाहते क्या हैं ये आप पूरी जिंदगी समझ ही नहीं पाएंगे। क्यों? क्योंकि उनकी चाहत की कोई सीमा नहीं है। वो एक तरीके से आपको खुश देख ही नहीं सकते हैं। इसलिए दर्शकों, अपने जीवन साथी को विश्वास में ज़रूर ले लेना।
अगर कभी विवाह से पहले कुछ ऐसा हुआ भी है जो अपने जीवन साथी को बताने लायक है, चाहे वो कोई रोग ही हो, चाहे वो डिप्रेशन ही हो, चाहे वो अफेयर ही हो, चाहे कुछ भी हो, अपने जीवन साथी को ज़रूर बता देना, नहीं तो ये राहु शनि की युति दूसरों के ज़रिए आपके वैवाहिक जीवन में गड़बड़ कर देगी। अब चलिए मान लेते हैं कि आपने इन सब बातों के लिए फाइट किया, आप आगे बढ़ गए, कहीं ना कहीं लोगों के साथ एक सामान्य तरीके से चलने लगे, मतलब ना बहुत दूर ना बहुत करीब, और अपनी ज़िंदगी में अपनी लाइफ में ही इन्वॉल्व हो गए। तो दर्शकों, राहु शनि की युति फिर से आपको क्या देगी? तरक्की, धन, पैसा, असेट, इंपॉर्टेंस, वैल्यू, एप्रिसिएशन सब मिलेगा दर्शकों। परंतु फिर से वही बात, जरा सी कोई दिक्कत, कोई गलती आपसे हुई तो आपके रिश्तेदार, आपके करीबी जन, बहुत बहुत करीबी जन भी, सगे संबंधी भी आपके आगे पीछे ऐसे शब्दों का इस्तेमाल करेंगे जैसे शेर को शिकारी कुत्ते घेर लेते हैं ना, और फिर शुरू हो जाते हैं। मैं वो शब्द इस्तेमाल नहीं कर सकता, परंतु शुरू हो जाते हैं। बिल्कुल वैसे ही ये शिकारी कुत्तों की तरह आपके खिलाफ बोलना शुरू कर देंगे, क्योंकि आपसे कोई छोटी सी गलती हो गई है। दर्शकों पूरी ज़िंदगी इसी ताक में लगे रहते हैं कि किस तरह को आपको ये महसूस कराया जाए कि आप तो कुछ नहीं, जबकि सच्चाई कुछ और है। वो आपकी तरक्की से जल रहे हैं। कई बार कुछ दर्शक मेरे कहेंगे, आचार्य जी राहु शनि की युति तो है, पर हमने बहुत तरक्की नहीं करी। आप जब इन चीज़ों में लिप्त ही रहेंगे तो तरक्की कहाँ से करेंगे? यह युति आपको सेल्फ मोटिवेशन सिखाती है, आपको सेल्फ कंट्रोल सिखाती है। जैसा कि मैंने आपसे कहा, यह युति आपसे कहती है नई दुनिया बसा लो। पर अगर आप वहीं पर उसी समाज में, उसी रिश्तेदारी में, उसी गृहस्थी में लगे रहोगे ना, तो अभी एक और बात बताता हूँ कि बाद में और क्या होगा। और वह यह है दर्शकों कि अक्सर आपके इतने चाहने वाले यह तक दुआ मांग लेते हैं कि आप उनसे पहले ही समाप्त हो जाएं। कितना कठोरता के साथ सोचते हैं, जलन का स्तर देखिए। वजह बताऊं आपको, आपका वैवाहिक जीवन तो अस्त व्यस्त वो कर चुके हैं, और अगर आपकी संतान भी नहीं हुई तो वो आपके धन पर पूरी नज़र गड़ाए बैठे हैं गिद्ध की तरह। इसलिए ईश्वर से प्रार्थना करते हैं कि भगवान इसे उठा ले और इसके पैसे पर हम अपना हक जमा लें। मरते ही आपस में हक के लिए ऐसा ज़बरदस्त बुरी तरह से लड़ेंगे कि सोच भी नहीं सकते आप। परंतु दर्शकों, यहाँ पर एक बात कहूँगा, इसी बात को वो पूरी ज़िंदगी आपके अपने आप से कहते भी रहते हैं कि तेरे में अकल नहीं है, ऐसे ही शब्द इस्तेमाल करते हैं। तुझे जो कोई काम ठीक से करना नहीं आता है, तुझे सामाजिक समझ भी नहीं है, तो इतनी ऊंची पोस्ट पर बैठा है या बैठी है, तो इतना अच्छे से अपने व्यापार में मेहनत कर रहा है या कर रही है, फिर भी दूसरों को देख और कितना अच्छा करते हैं, तू तो कभी-कभी ऐसे ही पड़ा रहता है, पड़ी रहती है, यानी कि सोता रहता है। अब बताइए, इतनी मेहनत करने के बाद आप आराम भी नहीं कर सकते, यानी हर चीज में आपकी कमी। इसे इस नज़र से देखिए दर्शकों कि कहीं ना कहीं दूसरों को एप्रिसिएशन मिलता ही रहेगा जब वो काम करेंगे वही जो आप करते हैं, परंतु आपको नहीं मिलेगा। आप कहेंगे आज तो आचार्य जी बड़ी जली कटी सुना रहे हैं अपनों के लिए। राहु शनि की युति को समझना चाहते हो तो समझ लो मेरी बात को। तो एक बात अपने साथ बांध लो, खुद को गलत कहना बंद कर दो दर्शकगण। राहु शनि की युति कहती है I am okay you are not okay. ये काबिलियत डाली अपने अंदर। कोई एरोगेंट कहे तो कहने देना, क्यों? क्योंकि वो जो कह रहा है ना उसकी कोई छुपी हुई महत्वाकांक्षा है जिसके कारण वो आपके खिलाफ ऐसी बातें कह रहा है। इस बात को पक्का करने के लिए एक बात और बताता हूं दर्शकों, जिंदगी में मुड़ के देखिए अपने अनुभव अनुसार जो लड़ाइयां आपने अकेले लड़ी हैं, हर हाल में जीते हो, कोई मतलब ही नहीं बनता कि कितने सीनियर लेवल पर सीनियर अथॉरिटीज से या बड़े मजबूत शत्रु से भी लड़ाई करो तो जीतो नहीं। राहु शनि की युति ये काबिलियत देती है। लेकिन जब आपको रोज कोई टेंशन देता रहे, परेशान करता रहे, गलत गलत बोलता रहे, डिप्रेशन देता रहे, तो आपके लड़ने की क्षमता गड़बड़ा जाती है, आपकी फाइट बैक करने की क्षमता गड़बड़ा जाती है। और यही ये अपने जानते हैं या चाहते हैं। एक कहावत है ना दर्शकों कि घर की मुर्गी दाल बराबर। ये बात राहु शनि की युति में आपके ऊपर अप्लाई हो जाती है कि आपके अपने आपकी वैल्यू को नहीं समझते। और क्षमा चाहूँगा कहने के लिए, आप इसकी उम्मीद भी मत करना अपनी आखिरी सांस तक कि वो कभी आपकी वैल्यू समझेंगे। इसलिए स्वयं पर ध्यान दीजिए। आखिरी समय तक आपके अगर कुछ काम आएगा तो या तो वह जीवन साथी जिसे आप टिका पाए, या फिर आपका धन जिसे आप समेट पाए। पर अगर आप ये दोनों ही नहीं कंट्रोल कर पाए तो राहु शनि की युति आपके अपनों के जरिए आपको कहीं का नहीं छोड़ेगी। तो अंततः एक बात कहूँगा आपको जो राहु शनि की युति में बहुत छुपी हुई है कि अंत समय में शांति से शांति मिल जाएगी, क्योंकि जीवन भर आपने अशांति को झेला है अपनों के जरिए।
दर्शकों, जिसको भी इस तरह के अनुभव हुए हैं बिल्कुल बताना कमेंट बॉक्स में, क्योंकि राहु शनि की युति के लिए बहुत भ्रांतियां फैली हुई हैं। सही मायने में समझ में तो आए कि हम ओके थे, सामने वाला ओके नहीं था। जबकि राहु शनि की युति के लिए सब कहते हैं कि आप गलत हैं, सारी दुनिया ठीक है। बताइएगा कमेंट बॉक्स के अंदर अगर आपको मेरी बात ठीक लगी है तो। लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए वीडियो को, और यहाँ तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।